और यह देखिए धान की खेती और यह आपको पूरी धान की खेती देखा रहा हूं कैसे करते हैं धान की खेती यह जोता हुआ खेती पूरा है सब यह सब जोता हुआ खेते पूरा जोते खेत में ऐसे पानी भरते हैं और जब पानी भरा जाता है यह देखिए लकड़ी का पटरा है और उसी पटरे पे बच्चे को बैठा के खीचा जाता है जैसे मैं खीच रहा हूं ऐसे खीचने से मिट्टी इदम प्लेन हो जाती है और दान की फसल बोने के दायक हो जाता है देखिए बच्चा गिर जा रहा है तेकिन बहुत समाली के पकड़ा आई हुआ कर देखिए अमधान की बीया के खेत में आ गए है तो यह बीया है यह बीया को हाथ से ऐसे उखाडते हैं और उखाडने के बाद ऐसे इसका पोडली बना देते हैं ऐसे इसका पोडली बना के फिर इसको बाद के खेत में लेकर जाते हैं जैसे यह जो है यह लड़की लेकर गई है और उसमें फिर ऐसे इसको बोते हैं पूरे खेत में दो तिन तिन पेड़ ऐसे इसमें लगा देते हैं यह देखिए दूप की वज़ा से साप तो नहीं दिख रहा है लेगिन फिर भी ऐसे पेड़ लगा देते हैं यह और यहां से यह पानी चल दाए अब पानी पानी बहुत दूर से आ रहा है पानी आ रहा है उस सामने वाले घर से देखिए दोस्तों यह हम आपको अंधान गई फसल लगा के दिखा रहे हैं यह नहीं लगाते हैं अब जाए फैसे लगाते हैं लाए उखाने देखियो चार पाच-पाच पेड़ एक बार हाथ मिलेगे इसको मिट्टी में गाड़ते हैं जाए इंगिए मेरे साथ यह बच्चा भी लगा रहा है कि ऐसे पूरे खेत में गाड़ देते हैं दो दो चार्जा निकाल गए कि बहुत मेहनत का काम है और यह जब दान हो जाता है दान की जब पूरी खेती रुपा जाती है फिर वह खेती ऐसी दीखने लगती है ऐसी यह पूरा खेत रुपा अब कम्पिलीट हो चुका और अभी इस इलाके में सिर्फ यही खेत अभी बहा चुका है और बागी पूरा खेत खाली अभी है पूरा खेत खाली है सब बारिष का इंतजार कर रहे है और यह जो लड़का बोर है इसका खुद का समर जिबल है इसके लिए इसको हसी आ रहा है कि सबसे पहले मेरी खेती हो गई है और बाकी énerपार 2017 का इंतिजार कर रहे हैं और यह बहुत बड़ा कोदा में फेक्टरी है